ना मैदा ना सूजी, सिर्फ गेहूं के आटे से बनी है ये फूली फूली कचौड़ियाँ। सो हेलो फूडीज़, कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मूंग दाल के kachori की रेसिपी, जिसे कि हम गेहूं के आटे से बनाएंगे। आज मैं आपके साथ छोटी-छोटी मगर मोटी बातें शेयर करने वाली हूँ, यानी कि आपके साथ इम्पॉर्टेंट टिप्स शेयर करने वाली हूँ, जिससे कि आप भी इस तरह से बिल्कुल ही फूली फूली कचौड़ियाँ बना पाएंगे। दोस्तों, ना आपकी kachori पिचकेगी बाद में, ना सॉफ्ट होगी। ये kachori बिल्कुल ही खस्ता और कुरकुरी बनेगी, साथ साथ ये बिल्कुल ही फ्लेकी यानी कि परतदार भी बनेगी। फिर आप इस kachori को अपने स्टाइल में जैसे मन चाहे वैसे एंजॉय कर सकते हैं। तो my dear foodie, step by step इस वीडियो को ज़रूर देखिए बिना स्किप किए, ताकि आप कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट मिस ना कर दें। तो दोस्तों, देरी किस बात की है, चलिए शुरू करते हैं, बनाते हैं moong dal ki kachori. इसके लिए हम सबसे पहले आधा कप मूंग दाल ले लेंगे। मैंने यहाँ पर ये बिना छिलके वाला लिया है, आप चाहें तो छिलके वाला भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप साबुत मूंग भी यूज़ कर सकते हैं। इसे हम अच्छे से दो से तीन बार पानी से साफ़ करके और तीन से चार घंटे के लिए भीगने देंगे। इतने देर में ये बिल्कुल ही सॉफ्ट हो जाता है और आराम से उंगलियों से टूटने लगता है। तो इसे हम साइड में रख देते हैं और मसाला रेडी कर लेते हैं। मसाला बनाने के लिए छोटे वाले ग्राइंडर जार में हम दो छोटा चम्मच साबुत जीरा डालेंगे। इसके बाद साबुत धनिया लेंगे एक बड़ा चम्मच, या फिर छोटे चम्मच से ले रहे हैं तो दो छोटा चम्मच। इसके बाद सौंफ लेंगे, एक से दो छोटा चम्मच यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा दो से तीन सूखी लाल मिर्चें ले लेंगे, आपको कितना स्पाइसी चाहिए उसके अकॉर्डिंग। उसके बाद दो हरी मिर्चें लेंगे, ये भी दो से तीन कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। इसके बाद पाँच से सात कलियां लहसुन की ले लेंगे। अगर आप नहीं खाते हैं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। इसके अलावा डेढ़ से दो इंच अदरक का ले लेंगे, छोटे पीसेस में करके डालेंगे ताकि अच्छे से ग्राइंड हो जाए। और फिर एक छोटा चम्मच ब्लैक पेपर यानी काली मिर्च ले लेंगे, इसे भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। फिर ये करी पत्ता, इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है मसाले में, खासकर अगर आपको इसका फ्लेवर पसंद है तो ज़रूर डालिए, बहुत अच्छा लगेगा। इसके बाद हम इसे दरदरा कोरस पीस लेंगे। तो अब एक बार इसे चेक कर लेते हैं। तो कुछ मसाले जो है वो साबुत ही रह गए हैं, सौंफ जीरा वगैरह, तो इसे नीचे सेट करके और फिर से एक बार ग्राइंड कर लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से हम मसाले को दरदरा पीस लेंगे। इस वक्त इतनी अच्छी खुशबू आ रही है कि बस लग रहा है जल्दी से जल्दी कचौड़ियाँ बने और फटाफट उसे खा लें। तो चलते हैं स्टफिंग बना लेते हैं। तो एक कढ़ाई में तेल डालेंगे। कचौड़ियों को जल्दी कंज्यूम करना है तो तेल कम डालेंगे, इसलिए मैंने थोड़ा ही तेल डाला है। अगर लंबे समय तक रखने वाले हैं तो ज़्यादा तेल डालेंगे। तेल जैसे ही गर्म हो जाए उसमें हम हींग का तड़का लगा देंगे और इसके बाद इसमें ये टेस्टी वाला मसाला डाल देंगे और धीमी आंच पर कंटिन्यू चलाते हुए एक मिनट तक इसे भून लेंगे।
अब इसके बाद हम यहाँ पर दो से तीन चम्मच के लगभग बेसन डालेंगे। दोस्तों, ये बेसन हमारी स्टफिंग में बाइंडिंग का काम करेगा, साथ ही साथ इससे स्टफिंग का टेस्ट भी अच्छा हो जाता है। अब इसे कंटिन्यू चलाते हुए एक मिनट के लिए भून लेंगे धीमी आंच पर। अब इसके बाद हम इसमें आधी छोटी चम्मच के लगभग हल्दी डाल देंगे। इससे टेस्ट और कलर दोनों ही बहुत अच्छा हो जाता है स्टफिंग का। हल्दी डालने के बाद एक मिनट के लिए और इसे भून लेंगे। तो दोस्तों, मसाले अब अच्छे से भुन चुके हैं। अब ये जो हमने ग्राइंडर जार में मसाले पीसे थे उसमें थोड़ा पानी डालकर और मसाले में डाल देंगे। तो आप अभी देख सकते हैं कि बेसन की वजह से ये तुरंत ही गाढ़ा हो गया, इसने पूरा पानी सोख लिया है। तो थोड़ा सा पानी हम और इसमें डाल देंगे। अब इसके बाद हम यहाँ पर ये दाल भी ट्रांसफ़र कर देंगे। दाल के साथ साथ में हम पानी भी डालेंगे, क्योंकि दाल को हम यहाँ पानी में ही पकाने वाले हैं, क्योंकि कचौड़ियों को जल्दी कंज्यूम करना है। अगर आप कचौड़ियों को लंबे समय तक रखने वाले हैं तो पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, सिर्फ इसे तेल में ही पकाना है। इसे हम अच्छे से बिल्कुल मिक्स कर लेंगे। आप देखेंगे कि दाल और बेसन बिल्कुल ही ग्रेवी की तरह आपस में मिक्स हो जाएगा। अब यहाँ पर हम नमक डाल देते हैं स्वाद के अनुसार। तो मैंने यहाँ एक छोटा चम्मच नमक डाला है आधे कप दाल के लिए। अब दोस्तों, इसे चलाते हुए हम धीमी आंच पर पाँच से सात मिनट के लिए पका लेंगे। बीच बीच में आप थोड़ी देर के लिए छोड़ भी सकते हैं, लेकिन हमें इसे चलाते रहना है ताकि बेस में चिपक ना जाए। और जब ये इस तरीके से थिक कंडीशन में आ जाए, इसके बाद हम फ्लेम ऑफ करके और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जब तक यहाँ पर स्टफिंग ठंडी हो रही है तब तक हम कचौड़ियों के लिए डो बना लेते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ दो कप गेहूं का आटा लिया है। इतने में बारह से पंद्रह कचौड़ियाँ बन जाएंगी। दोस्तों, यहाँ पर ना मैदा डालना है ना सूजी डालना है। अब बीच में थोड़ा सा स्पेस बना लेंगे और फिर इसमें डालेंगे तेल। तेल यहाँ पर मैंने दो टेबल स्पून लिया है। तेल से कचौड़ियों में क्रिस्पीनेस आती है। अब इसके बाद हम इसमें देसी घी डालेंगे मेल्ट करके। घी से कचौड़ियों में खस्तापन आता है, तो हमें कुरकुरी और खस्तापन दोनों ही चाहिए, इसलिए दोनों आधा आधा डाला है। इसके बाद हम इसमें आधी छोटी चम्मच अजवाइन और आधा छोटा चम्मच कलौंजी दोनों को हथेलियों से रब करके और इसमें डाल देंगे। इससे टेस्ट तो अच्छा आएगा ही, साथ में ये पचाने में भी हेल्प करता है। इसके बाद स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। तो तीन चौथाई छोटा चम्मच नमक काफ़ी है इतने के लिए। इसके बाद हम इसे बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि तेल और घी आटे के दाने दाने में अच्छे से मिक्स हो जाए। अगर आप कचौड़ियों को सिर्फ क्रिस्पी बनाना चाहते हैं तो आप सिर्फ तेल डालिए और खस्तापन के लिए सिर्फ घी डालिए। अब दोस्तों ये देखिए यहाँ पर अच्छे से तेल और घी आटे में मिक्स हो गया है, क्योंकि जैसे ही आप अपने हाथ में इसे उठाएंगे वो बिल्कुल बंध जाते हैं। हल्के हाथों से ही पकड़ना है, उतने में ही वो बंध जाना चाहिए, यानी कि जो हमने तेल और घी इसमें डाला है वो अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अब ये गूंदने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर और इसे गूंदना शुरू करेंगे।
दोस्तों, कचौड़ियों का आटा लगाते समय हमें कुछ ज़रूरी बातों का ध्यान रखना है, जैसे कि पहला, हमें इसका आटा बहुत ही सॉफ्ट बनाना है और दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसकी अच्छे से मसाज करनी है। थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर और इसे बिल्कुल अच्छे से मसाज करेंगे, इसे इसे ज़्यादा से ज़्यादा मसलेंगे ताकि इसमें फ्लेक्सिबिलिटी आए। ऐसा करने से ही इसमें लचीलापन अच्छे से आएगा, क्योंकि जब कचौड़ियाँ फूलती हैं तो आटा फैलता है, तो फैलने के लिए इसमें फ्लेक्सिबिलिटी अच्छे से चाहिए। इसलिए थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए और इसकी चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे से बिल्कुल मसाज कर लेंगे। दोस्तों, आटे को मैंने पाँच मिनट के लिए अच्छे से गूंद लिया है और अब आप यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल ही सॉफ्ट और स्मूथ हो चुका है। तो आटा को सेट कर देते हैं और ढक कर इसे बीस से पच्चीस मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे। अब इतने देर में हमारी स्टफिंग भी अच्छे से ठंडी हो चुकी है और आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल ही डो वाली कंसिस्टेंसी में आ चुकी है। अब हमें इसमें थोड़ा सा खट्टापन ऐड करना है, तो इसके लिए आप इसमें आमचूर या फिर लेमन जूस या फिर इमली कुछ भी डाल सकते हैं ताकि इसमें थोड़ा खट्टापन आ जाए, इससे ये और ज़्यादा चटपटा हो जाएगा। तो दोस्तों, अब इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है, चलते हैं आगे। अब एक बड़ी सी थाली ले लेंगे, थोड़ा सा तेल ले लेंगे, तेल हाथों में लगा लेंगे और थोड़ा सा ये थाली में भी लगा देंगे ताकि चिपके नहीं। अब इसके बाद स्टफिंग में से थोड़ा-थोड़ा सा पोर्शन लेकर और इसके राउंड राउंड बॉल्स बना लेंगे। दोस्तों, इसका साइज़ एक मीडियम साइज़ के लेमन जितना रखेंगे, तो एक एक करके यहाँ पर सारे बॉल्स हम रेडी कर लेते हैं। अब दोस्तों, जब तक हमने ये स्टफिंग के बॉल्स रेडी किए हैं तब तक हमारे आटे ने भी बहुत रेस्ट कर लिया है, तो इसे रेस्ट करते हुए पच्चीस मिनट हो चुके हैं। अब आप देख सकते हैं कि ये कितना फ्लोई है, कितना सॉफ्ट है, काफ़ी फ्लेक्सिबल आटा यहाँ पर बनकर तैयार हुआ है। तो दोस्तों, इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अभी मैं आपको दिखा देती हूँ कि इसमें कितना खिंचाव भी डेवलप हुआ है। जब आप इसे पकड़ के इस तरीके से खींचेंगे तो इसमें देखिए इस तरीके से खिंचाव आएगा, तो ये बहुत ज़रूरी है कचौड़ियों के आटे के लिए। तो इसका थोड़ा-थोड़ा सा पोर्शन लेकर और हल्के हाथों से प्रेस करते हुए इसके पेड़े बना लेंगे। दोस्तों, जो आटे का पेड़ा रहेगा वो फिलिंग वाले पेड़े से लगभग डेढ़ से दो गुना रखेंगे। तो ये लीजिए, यहाँ पर एक पेड़ा बनकर तैयार है। तो इसी तरीके से हम बाकी आटे का भी एक-एक करके पेड़ा बना लेंगे। तो टोटल यहाँ पर मैंने तेरह पेड़े बनाए हैं, यानी कि तेरह कचौड़ियाँ बनकर तैयार होंगी। तो अब बारी आती है बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप की, इसकी फिलिंग की। तो सबसे पहले हम पेड़े को इस तरह से स्प्रेड कर लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, हल्का सा स्प्रेड करेंगे और फिर सेंटर में इसकी फिलिंग रख देंगे। फिर फिलिंग को अंगूठे के हेल्प से हल्का हल्का दबाते हुए बाकी आटे को ऊपर लेकर आएंगे। जैसे ही आटा ऊपर आ जाता है उसके बाद उसे आपस में जोड़ देंगे और फिर उसे प्रेस करते हुए सील कर देंगे। तो दोस्तों, ये देखिए इस तरीके से थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा आटा ऊपर आएगा, तो जो एक्स्ट्रा आटा है आप उसे हटा सकते हैं या फिर वहीं पर वापस प्रेस करके और दबा सकते हैं।
अब इसके बाद हम अपनी हथेलियों से जो सॉफ्ट पोर्शन होता है हाथ का, उससे दबाते हुए इस तरीके से स्प्रेड करेंगे। एक ही बार में नहीं, हल्का हल्का सा दबाते हुए चारों ओर प्रेशर लगाकर और फिर इसे फैला देंगे। जितना ज़्यादा आप इसे फैलाएंगे उतनी ही अच्छे से ये फूलता है। तो ये लीजिए, एक यहाँ पर बनकर तैयार है। एक और देख लेते हैं। तो यहाँ पर आटे की कटोरी बना लेंगे और फिर फिलिंग को सेंटर में डालकर उसे हल्का सा प्रेस करते हुए आटे को ऊपर लेकर आएंगे। एक बार जब आटा अच्छे से ऊपर में आ जाए फिर हम उसे धीरे-धीरे प्रेस करते हुए इस तरह से सील कर देंगे और जो एडिशनल आटा है उसे हम निकालने के बजाय वहीं पर प्रेस करके सेट कर देंगे। हथेलियों की मदद से उसे हल्का हल्का दबाते हुए फैला देंगे। तो ये लीजिए, इसी तरीके से हम बाकी सारे भी बना लेंगे। चलते हैं अब फ्राई कर लेते हैं। कचौड़ियों को फ्राई करने के लिए तेल का टेम्परेचर एकदम ही कम गरम रखेंगे और इसका फ्लेम बिल्कुल सिम पर रखेंगे। जब आप इसमें kachori डालेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा इसमें हलचल नहीं दिखेगी, बिल्कुल ही छोटे-छोटे बबल्स थोड़े-थोड़े आएंगे। तो इसे हमें तीन से चार मिनट तक बिल्कुल ही अनडिस्टर्ब छोड़ देना है, बिल्कुल इसे डिस्टर्ब नहीं करेंगे। आप देखेंगे कि धीरे-धीरे खुद ही तीन से चार मिनट के बाद में ये कचौड़ियाँ ऊपर आकर तैरना शुरू कर देंगी। उसके बाद आप इसे पलट सकते हैं। इसके बाद हम इसका फ्लेम भी बढ़ा सकते हैं थोड़ा सा, तो हम लो से इसको मीडियम फ्लेम पर कर सकते हैं। एक एक बैच को फ्राई करने में लगभग बारह से पंद्रह मिनट का टाइम लग जाता है, तभी जो हमारी कचौड़ियाँ हैं वो क्रिस्पी बनती हैं और फिर ठंडी होने के बाद में भी वो सॉफ्ट नहीं होती है। अगर आप उसे हाई फ्लेम पर फ्राई करते हैं तो ठंडी होने के बाद में वो बिल्कुल ही सॉफ्ट हो जाती है और साथ ही अंदर से वो कच्ची रह जाती है। अगर हम इसे लो फ्लेम पर लंबे समय तक फ्राई करते हैं तो अंदर और बाहर बिल्कुल ही अच्छे से पक जाती है और क्रिस्पी बनती है। धीरे धीरे जब ये गोल्डन से गोल्डन ब्राउन हो जाए उसके बाद हम इसे निकाल सकते हैं। तो अभी बिल्कुल ही परफेक्ट स्टेज है, यहाँ पर हम निकाल सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, कितनी अच्छी हमारी kachori बनकर तैयार हुई है। तो इसी तरह से हम बाकी के कचौड़ियों को भी बनाकर तैयार कर लेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल ही गुब्बारे की तरह फूली फूली कचौड़ियाँ बनकर तैयार हुई है। गेहूं के आटे से बनी हुई है ये कचौड़ियाँ। दोस्तों आप इसे अपनी मन पसंदीदा चटनी के साथ में एंजॉय कीजिए और आप देख सकते हैं कि कितनी परतदार, कितनी क्रिस्पी है ये कचौड़ियाँ। ठंडी होने के बाद में भी ये बिल्कुल ही मेंटेन है अपने साइज़ एंड शेप में। तो दोस्तों आप भी इसे एक बार घर में ज़रूर बनाइए, बहुत अच्छी kachori बनकर तैयार होगी। अब मैं आपको एक काट कर दिखा देती हूँ। तो ये देखिए बिल्कुल ही ठंडी हो चुकी है, फिर भी आप इसका शेप देखिए बिल्कुल मेंटेन है। तो कैसी लगी आपको मेरी ये रेसिपी वो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो LIKE कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक SHARE कीजिए, साथ ही मेरे चैनल को SCBRIBE करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो इस तरह की रेसिपीज़ आपको फ्यूचर में भी मिलते रहेंगे। फिर मिलेंगे नए वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।